बिसमिलल्लायलाबमान रहीमस, सरामेड़ायकम, आज हम डिसेम्बलिंगें हैं, टेक्नो कैमेन टोरिंग इसमें शूइ है कि यह चार्ज नहीं कर रहा है, तो हम इसकी जो चारजिंग रिविन है उसको निकालिंग और रिसोल्ड करेंगे लेकिन इसको पहले हम डिसेंब्लिंग कर लेते हैं इसके इसके बैक कवर के उपर आप हीट लगाएं अच्छा तरीके से अगर आपके पास सेपरेटर है ग्लास सेपरेटर तो इसको बैक में इसके अंदर बलेड की मदद से रखी से जगा बना ले ऊसके बाग कोई भी एकसरे पेपर ले किए इसका बैक साइट को उपन करें इसका बैक साइड अराम से उपन हो जाती है लेकिन देहान यह है कि यह टूटे ना यह प्लास्टिक की होती है और कुछ कांच की भी आत होती है जो कि तूड़ भी जाती है कुछ खराब हो जाती है तो कोशिश यह करें कि हीट एतनी रखें कि यह उटर जाए हीट जादा भी ना दें और कम भी ना दें कि अब इसके उपर हम दुआरा से हीट चला लेते हैं अच्छा दिहान ये भी रखें कि कैमरे के जो लैंस हैं उसके ओपर हीट ना परे और अपने हाथ को थोड़ा तेजी से चलाएं ताकि ये सेवली अपका प्रोसेस हो सके अब ये अराम से जो है ये उतर जाएगे इन्शाला दो है ये मुबाइल फर्स टाइम ओपन हुआ है हम इसके सारे नट ओपन पर देते हैं नट खोलते वाक एक दिहान रखें जो सील्ड पीस होते हैं इनके अंदर अपना जो है वो वाइट ट्रेर की पैकिंग लगी होती है सील्ड लगी होती है मुबाइलों में तो अमेमन केसिस में हम भूल जाते हैं वो नट खोलना और पीस को खोली है कोशिश करने दखते है तो कोशिशे करें कि याद रहे नहीं याद रहता है तो हलके आद से काम करें ताकि कोई नुकसान न उठाना बड़े अब ये इसके उ तो जैसे मैं आपको बता रहा था कि नट खोलते वे दिहान यही रहे है जब पीस को आप उठा रहे हैं तो नट सारे खुले वे हैं तो अगर ऐसा नहीं भी होता है तो अब हलके आद से कोलें अगर हलके आद से कोलें तो कोई मसला नहीं होगा उसमें कोई चीज खराब होन मूबाल जो अभी आ रहा है और फिंगर पॉइंट साइड स्क्रीन के उपर होता है मतलब साइड बटन के उपर होता है तो दिहान रहा है मूबाल जब आप उपन कर रहे हैं तो जब उसमें साइड अगर फिंगर पॉइंट है तो उसके अंदर जब मैंने जैसे गलास होता रह तो सिर्फ एक एक पॉइंट के लिहाज से वहां से ग्लास को उतारा जाए जब वहां से उतारेंगे तो आपको फिंगर की रिबिन कभी कटेगी नहीं और आप सुकून से अपना अगाम कर लेंगे कि दिखें मैं यह फिंगर मैं सिम ज़िक निकाल लेता है उसका सिम्टे अच्छे निकाल लिया मैंने इसका एक नट अभी नहीं खोला आई ताकि आप लोगों को सेवडी दिखा सको कि हलके हाथ से आपूले यह अब हलके हाथ से खोलेंगे ठीक है अभी देखें कि बिल्कुर हलके अज से को मैंने उपर कर ला एक कि वह पतल लगया कि नट लगा वा तो ऐसे अगर आप लोगों को बता लग जाएगा तो असानी रहाएगा ठीक हो गया अब उसके उपर भी मैंने एक नट छोड़ावा है तो साइड में एक नट है वो भी मैं खोल लेता हूँ तो ये आप लोगों के निये मेने के तहकी के निये कर दूँ आप लोगों की कि आप मुकासानी रहे इस चीज के ओबर कि ऐसा केस हो जाए तो क्या करना है हलका हाथ रखना है हमेशे ये देखें ये खुद ही उतर के बाहर आगया आप मैं इसकी रिविन को अलग कर लेता हूँ और दुसी चीज सबसे काम पहला ये करा करें कि बैटरी कनेक्टर को डिसकनेक कर दें मुबाइल से कोई भी मुबाइल हो बैटरी को डिसकनेक कर दिया जाए ताकि आपका जो मुबाइल है वो बैटरी जो करेंट है वो बोर्ड में जाना बंद हो जाए अल्ला ना करे आपक पास हाथ में ट्यूजर है तो वो लग जाता है तो मुबाइल में कोई मज़ीद खराबी नहीं होगी अच्छे ये हैं हमारे इसके फिंगर की रिबिन भी साथ में इसके हलका सा पैट्रॉल लाने और ये निकाल ले तो ये हमारा बहुत प्यार से बाहर आ जाएगा सारा काम मुबाइल का हलके हाथ से करने कुशिश करनी है थोड़ा जजबात में आके काम खराब हो सकता है मैं इसको पैट्रॉल से वाच करके ये वाटर डैमिज निकला है हमारे पास मैं इसको पैट्रॉल से वाच कर लेता हूं और सर्वीस करके इसकी देखते हैं कि इसमें क् रिबिन डाल देंगे उसका जैक भी आप चेंज कर सकते हैं लेकिन अगर वाटर डेमिज जादा है तो मैं मशवरा ये देता हूँ कि आप उसे जो है वो पूरा रिबिन ही रिप्लेस कर दें तो जादा बेटर आप्शन है कि कभी कबर माउथ पीस नहीं वर्क कर रहा होता तो फिर आप माउथ पीस चेंज करने चले जाते हैं चार्जिंग जैक के बाद इससे बितर है कि पूरी रिबिन ही चेंज कर दे हाँ अगर माउथ पीस वगएरा वाटर डेमिज जिफ चार्जिंग जैक की साइड से तो फिर आप चार्जिंग एक सिर्फ चेंज करें और उसे सभी कर लए ये अच्छे तरीके से मैं इसको रिसोल्ड कर रहा हूं इसके प्रिंट मिल गए हैं उसको निकाल देते हैं तो जब भी काम करें बहुत दियान से काम करें अपने हाथों को भी बचाएं आयरन जो है वो कभी कबर हाथ पर भी लग जाती है तो आयरन अच्छा यूज करें अच्छी का समान यूज करें ताकि आप लोगों को काम में मज़ा है और चीजों में जब ऐसा कोई काम है तो वह फस ना जाएं आप लोग मैंने से अच्छी से रिसोल कर लिया है इसका एक में फस गया था वो भी अलहमदोल्ला निकल गया है अब इसे में जो है वो मीटर के उपर पे चेक भी कर लूँगा यह वाटर डैमिज काफी जादा हुआ वह है तो अंदर के प्रिंट जो है वो नहीं बन रहे है फिर भी हम इसे चेक कर लेते हैं मल्टी मिटर की मदद से हम इसका करन्ट चेक करेंगे करन्ट चेक करने के नहीं मल्टी मिटर को वाल्टेज मूट पर सेट करके हमने इसके प्लस और माइनस को चेक करने है बलेक को ग्राउंड पर रखके इसमें रिडिंग जो है वो नहीं आ रही है तो हमारा यह चार्जिंग जाए बिल्कुल फारिक है ठीक होगे अब दुस्ते साइड से लगाके भी चेक कर लेते हैं कि रिडिंग आ रही है कि नहीं आ रही है कोई इस साइड पर रिडिंग उठा रहा है यह लेकिन चार्जिंग नहीं करेगा इस कंडिशन के ओपर यह ठीक है तो हम गी रिबिन को चेंज कर देते हैं जजाक अल्दा खेर